Bitcoin में हमें एक बार फिर से गिरावट देखने को मिल रही है जिसमें कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि market ऐसे ही चलती है up and down overall Bitcoin का चार्ट अभी भी uptrend में है इसलिए ज़्यादा टेंशन मत लीजिए Bitcoin के साथ ही old coin में भी हमें अच्छी खासी selling देखने को मिल रही है बड़ TRB में अभी भी bullish momentum बना हुआ है और LDO and OP में एक अच्छे bullish turn के बाद selling स्टार्ट हो गई है इसके लावा Ethereum से related coin भी cool down हो वे है next move Bitcoin में क्या बन सकता है इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे and second part में हम बात करेंगे दो ऐसे coins की जिन में अच्छा खासा bullish momentum देखने को मिल सकता है आने वाले दिनों में Welcome to our channel Crypto Minders अगर आप अमारे चैनल पे new हैं तो subscribe button पर click करके channel को subscribe करें Bitcoin ने last week से ही 30,000 का जा support level है उसे hold करके रखा हुआ है और अभी इसका price trade कर रहा है 23,000 के round जैसा कि आप screen पर देख सकते हो Bitcoin का जो chart है वो अभी भी uptrend में है और अभी तक इसमें कुछ खास ऐसा change नहीं हुआ है जिसको देख कर लगे कि Bitcoin का price अभी नीचे जाएगा 17,500 के लोग को touch करने के बाद Bitcoin में uptrend ही चल रहा है जिसको हम recovery भी कह सकते है इतनी गिरावट के बाद से इसका ये मतलब नहीं है कि Bitcoin यहां से और नीचे नहीं गिर सकता है क्योंकि कई analyst का कहना है कि एक और गिरावट Bitcoin में आ सकती है जो Bitcoin के price को 17,000 के level तक ले जा सकती है बट अभी के लिए market stable है जैसा कि हम chart पर देख सकते है क्योंकि market अभी अपने support level के around है weekly chart को देखे तो 23,000 के level पर Bitcoin का 200 day moving average है जो Bitcoin के price को support दे रहा है अब बात करते है Bitcoin में next move की Bitcoin investor जो है दोस्तों वो अभी wait कर रहे है CPI report के number का Recently ये Fed ने rate hike किया था अब जो CPI number आएंगे वो show करेंगे कि Fed के rate hike का कुछ positive impact हुआ है या नहीं जिसकी report हमें आज मिल जाएगी अगर number खराब आते है तो उस case में हमें Bitcoin में गिरावट देखने को मिलेगी और Bitcoin का price 22,000 के level को touch कर सकता है क्योंकि 22,000 का जो level है वो Bitcoin का monthly 50 day moving average है अगर Bitcoin का price इसके round आता है तो आपको इसे एक opportunity की तरह लेना है और market में buying position बनानी है बट CPA report के number positive आते है तो Bitcoin का price 25,000 के level को touch कर सकता है क्योंकि 25,000 एक psychological resistance number है जहां पर कई लोगों ने profit taking target सेट किया होगा इसके लावा Ethereum से related सभी coins पर आपको नजर रखनी है तोकि Ethereum merge अभी process में है जो September में complete होगा इसलिए आपको Ethereum, ETC, ENS और Matic पर नजर बनाए रखे ये आपको अच्छा profit बना कर दे सकते है इसके लावा दो और old coin है लाइक और share कर दीजिए फर्स्ट coin है दोस्तो Phantom, STM Phantom के chart को आप screen पर देख सकते हो इसके price में एक अच्छा uptrend देखा जा सकता है और देखने में ऐसा लग रहा है कि इसका price right now Bitcoin के compare में ज़्यादा stable है और buying pressure बना हुआ है जिस वज़े से इसमें हमें अच्छा pump देखने को मिल सकता है आने वाले कुछ दिनों में इसलिए ये आपकी watch list में होना चाहिए Second coin है दोस्तो, Shiba Inu coin Shiba Inu का price अपने all time high से almost 90% के round तक correct हो गया है screen पर आप इसके chart को देख सकते हो और daily time frame पर इसके chart में ascending triangle pattern बन रहा है और अभी Shiba Inu का price अपने resistance level के around heat rate कर रहा है इसके साथ में कई सारे development Shiba project में हमें देखने को मिल रहे है और कई analyst तो ये भी कह रहे है कि Shiba Inu अब meme coin की category में नहीं आता है क्योंकि इसमें बहुत ज़ज़ा improvement हो चुका है अपने launch के बाद से जिस वज़ा से Shiba Inu के price में भी हमें अच्छा pump देखने को मिल सकता है आने वाले कुछ दिनों में phantom और Shiba Inu coin दोनों आपकी watch list में जरूर एड होने चाहिए ये था दोस्तो आज का अमारा वीडियो I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगाओगा इसलिए वीडियो को like और share कर दीजिए and last हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले thank you, jahim